हाय एवरीवन, फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबको स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि आप किस प्रकार से आप अपना नाम से ही आप अपना आधार नंबर को पता करेंगे। जब आपका आधार नंबर पता हो जाएगा then उस aadhar card को किस प्रकार से डाउनलोड करेंगे, इसे क्या कंप्लीट प्रोसेस होता है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जैसे कि जो भी आपका aadhar card था वो टूट गया, फट गया, चोरी हो गया या फिर खो गया है, जिसकी वजह से आपके पास आधार नंबर नहीं है, या तो फिर आपने अपना नया aadhar card बनाया था और जो भी aadhar card होता है बाय पोस्ट आपके घर के पते पे सेंड किया जाता है, लेकिन अभी तक आपके घर के पते पे जो aadhar card होता है वो नहीं आया है, काफी दिन हो चुका है। या तो फिर जब अपना aadhar card बनाते हैं तो आधार सेंटर के द्वारा आपको एक रिसीविंग दिया जाता है जिसमें आपका इनरोलमेंट आईडी नंबर होता है। तो इनमें से कोई भी आपके पास डिटेल नहीं है, ना ही आपके पास इनरोलमेंट आईडी नंबर है, ना ही आपके पास आधार नंबर है, तो आप अपना aadhar card को किस प्रकार से डाउनलोड करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप सबसे एक निवेदन है, अगर आप चैनल पर नए होंगे और इसी प्रकार से वीडियो पाना चाहते हैं तो फिर आपको चैनल को भी आपको सब्सक्राइब कर लेना है। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे प्रोसेस मैं समझा देता हूँ। जनरली ये दो प्रोसेस दो स्टेप में काम करेगा। सबसे पहले तो आपके पास आधार नंबर ना ही आपके पास इनरोलमेंट आईडी नंबर है। ठीक है, दोनों में से कोई एक आपको पता करना होगा ऑनलाइन तरीका से ही, डिटेल को फेस करके, जैसे कि आपको नाम से ही आपको पता करना होगा। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे नाम से किस प्रकार से आपको आधार नंबर पता करना है या फिर इनरोलमेंट आईडी नंबर पता करना है वो मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा। Then जब आपका इनरोलमेंट आईडी नंबर या फिर आधार नंबर पता हो जाता है तो फिर आप अपना aadhar card को किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको स्क्रीन पर ले जाता हूँ। तो चलिए मैं आपको स्क्रीन पर सब कुछ मैं डिटेल में आपको समझा देता हूँ।
इसके लिए सबसे पहले आप अपना फोन, लैपटॉप, कंप्यूटर में कोई भी ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद सर्च बार में आपको टाइप करना है माई आधार, then आपको सर्च करना है। तो जैसे सर्च कीजिएगा उसके बाद आपको नीचे आना है। तो नीचे आएगा तो यहाँ पर पहला ही वेबसाइट पर नजर आता होगा माई आधार यूआईडी का, तो आपको पहला ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे पहला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं जो यूआईडी का ऑप्शन वेबसाइट होता है वो यहाँ पे खुलकर आ जाता है। अब नीचे आना है, जब नीचे आएगा तो देखिए यहाँ पे तीसरा ही ऑप्शन नजर आता होगा retrieve EID and Aadhaar number का। अब यही सब अपना आधार नंबर या फिर इनरोलमेंट आईडी नंबर आप पता कर सकते हैं। उसके लिए सिंपल से आपको इस पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन आपके पास नजर आता होगा, एक आधार नंबर का, अगर आप अपना आधार नंबर पता करना चाहते हैं तो पहला बॉक्स में आपको टिक मारना है, या तो फिर अगर आप अपना इनरोलमेंट आईडी नंबर पता करना चाहते हैं तो दूसरा बॉक्स में आपको टिक मारना है। ठीक है, तो फिलहाल आपके लिए सबसे इजी होगा आधार नंबर ही पता कर लीजिए। तो सिंपल से आपको आधार नंबर पर टिक मारना है। उसके बाद जो भी यहाँ पे डिटेल आपसे मांगा जा रहा है तो उसको यहाँ पे बारीकी से आपको फिलअप करना होता है। तो सबसे पहला जो डिटेल होता है इंटरनेट। ठीक है, अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, जो भी आपने aadhar card बनाते समय आपने नाम वहां पे जो आपने फिलअप किया था, जो भी आपके aadhar card पर आपका एक्चुअल नाम है वही नेम यहाँ पर आपको फिलअप करना है। ध्यान दीजिएगा, फिर से मैं आपको क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे जो भी आपके aadhar card पर आपका नाम है वर्ड मीनिंग के साथ यहाँ पर आपको फिलअप करना है। सेम नेम होना चाहिए, जो भी यहाँ पे नाम फिलअप कीजिएगा वही नेम आपके aadhar card पे होना चाहिए, ठीक है। अगर आपका aadhar card खो गया है या भुला गया है या फिर आपने aadhar card बनाया है अभी तक नहीं आया है, तब भी आपको पता होगा कि आपके aadhar card पे आपका क्या नाम था, तो वो नेम यहाँ पे आपको फिलअप करना है। Then यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर भी फिलअप करना होगा, तो जो भी आपके aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर यहाँ पे फिलअप करना है। अगर आपके aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो यहाँ से पता नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा आपके aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। तो जो भी आपने aadhar card के साथ लिंक करवाया है वो मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको फिलअप करना है। Then screen पर देखिए आपके पास एक कैप्चा कोड नजर आता होगा, सेम कैप्चा कोड यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद नीचे देखिए यहाँ पर नजर आता है सेंड ओटीपी, तो आपको सेंड ओटीपी क्लिक करना है। तो जैसे सेंड ओटीपी क्लिक करता हूँ उसके बाद देखिए यहाँ पे ओटीपी सेंड कर दिया गया, ओटीपी जनरेट सक्सेसफुली। तो जो भी यहाँ पे आपने मोबाइल नंबर फिलअप किया, जो भी आपके aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी जाता है, इस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिलअप करना है। उसके बाद नीचे देखिए यहाँ पर नजर आता है सबमिट, तो आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे सबमिट पर क्लिक करते हैं उसके बाद जो भी आपका आधार नंबर होता है उसका यहाँ पे कुछ डिजिट यहाँ पे शो होता होगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए नजर आता होगा your Aadhaar number, ठीक है। आधार नंबर का यहाँ पे देख सकते हैं 8 डिजिट यहाँ पे हाइड है, बाकी जो 4 डिजिट होता है वो केवल यहाँ पे शो होता रहता है। लेकिन यहाँ तो 4 डिजिट से तो आपका aadhar card तो डाउनलोड तो होने वाला है ही नहीं, तो केवल यहाँ पे 4 डिजिट यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। लेकिन आगे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आता होगा is send to your register mobile number, ठीक है। तो यहाँ से क्लियर हो जाता है जो भी आपका आधार नंबर होता है वो 12 डिजिट का जो है आपका आधार नंबर वो फुल्ली आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया गया, ठीक है। जैसे कि मेरे केस में देख सकते हैं यहाँ पे एसएमएस भी आ चुका है, जैसे कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं डियर रेसिस्टेंस, देख सकते हैं यहाँ पर डियर रेसिस्टेंस यहाँ पर नजर आता होगा। उसके बाद जो भी मेरा 12 डिजिट का आधार नंबर है वो फुली यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर नजर आता होगा। शुरुआती के देख सकते हैं 3 डिजिट यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, बाकी जो डिजिट है मैं ब्लर कर रहा हूँ, उसका लास्ट का भी डिजिट देख सकते हैं, मिस कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए नजर आता होगा is your Aadhaar number. तो फाइनली देख सकते हैं इसी प्रकार से आपको आधार नंबर पता कर लेना है। तो फाइनली आपका यहाँ से आधार नंबर पता हो चुका है, तो same as enrolment ID number भी पता कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक पता कर लीजिए। अब आपको aadhar card को डाउनलोड करना है, उसके लिए दोबारा से आपको डैशबोर्ड पर क्लिक करना है या तो फिर इसी पेज पर आपको आ जाना है। अब यहीं पे देखिए दूसरा ही ऑप्शन नजर आता होगा डाउनलोड आधार का, तो आपको डाउनलोड आधार पर क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपने आधार नंबर पता किया था तो फिर आपको पहला बॉक्स में टिक मारना है, अगर आप एनरोलमेंट आईडी नंबर पता करते हैं तो दूसरा बॉक्स में आपको टिक मारना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर पहला बॉक्स में टिक मारता हूँ। उसके बाद जो भी आपके एसएमएस में आपका आधार नंबर आया है वो आपको आधार नंबर यहाँ पर आपको फिलअप करना है। Then देखिए आपके पास एक कैप्चा कोड नजर आता होगा, सेम कैप्चा कोड यहाँ पर फिलअप करना है। Then आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपके aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक होता है उस पर दोबारा से एक ओटीपी सेंड किया जाता है। जैसे कि मैं देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता होगा ओटीपी सक्सेसफुली डिस्पैच। तो जो भी ओटीपी आता है यहाँ पर आपको फिलअप करना है। Then आपको वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक करना है। तो जैसे वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक करते हैं तो फाइनली जो आपका aadhar card होता है वो सक्सेसफुली यहाँ से डाउनलोड हो जाता है। जैसे देख सकते हैं कंग्रेचुलेशन का भी मैसेज आ चुका है। उसके बाद जो भी आपका aadhar card का पीडीएफ फाइल होता है वो यहाँ पे ओपन हो जाता है। लेकिन उसमें जो आपका aadhar card download हुआ है एक जनरली एक पीडीएफ फाइल में डाउनलोड हुआ है, और साथ ही साथ जो भी आपका aadhar card का पीडीएफ फाइल होता है उसमें से एक पासवर्ड प्रोटेक्ट होता है, ठीक है, एक पासवर्ड लगा होता है।
कंप्लीट 8 डिजिट का पासवर्ड होता है। 8 डिजिट में जो भी आपका नाम है, नाम का फर्स्ट 4 लेटर आपको लिखना होगा कैपिटल लेटर में, बड़े बड़े अक्षरों में। जैसे कि मेरा नाम है विक्रम, तो यहाँ पे मेरा जो नाम का फर्स्ट 4 लेटर होगा VIKR, ठीक है। इस प्रकार से जो भी आपका नाम होगा, नाम का फर्स्ट 4 लेटर आपको लिखना है। Then जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होता है, डेट ऑफ बर्थ में केवल आपको ईयर आपको फिलअप करना होगा। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मान के चले अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है 16/7/1990 है, तो यहाँ पे दोस्तों 16/7 आपको यहाँ पे फिलअप नहीं करना है, केवल 1990 फिलअप करना है। जैसे कि मैं कंप्लीट पासवर्ड यहाँ पे मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, सेम है इसी प्रकार से जो भी आपका पासवर्ड होगा वो आपको फिलअप करना है। Then आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे, जो भी आपका aadhar card का PDF file होता है वो सक्सेसफुली यहाँ से ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंग्रेचुलेसन, जो भी आपका aadhar card है वो आपके नाम से ही आप अपना आधार नंबर पता करके, आधार नंबर पता हो जाने के बाद आप अपना aadhar card को सक्सेसफुली डाउनलोड कर लिए, ठीक है। देख सकते हैं आपके पास जो भी aadhar card होता है वो यहाँ पे नजर आता होगा। आप इस aadhar card को डायरेक्ट प्रिंट आउट ले लीजिए, PVC card बना लीजिए, या तो फिर इसे आप PDF file में भी सेव करके रख सकते हैं।
तो इस प्रकार से मैंने आपको डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बता दिया हूँ। जो भी आपका aadhar card था टूट गया, फट गया, चोरी हो गया या तो फिर खो गया है, जिसकी वजह से आपके पास आधार नंबर नहीं है, ना ही आपके पास एनरोलमेंट आईडी नंबर है, ठीक है, या तो फिर जो भी आपने aadhar card बनाया था वो अभी तक नहीं आया, आपके घर के पते पर नहीं सेंड किया गया है, काफी दिन हो चुका है। तो जो मैंने आपको इस वीडियो में सोल्यूशन बताया हूँ, इसी सोल्यूशन के माध्यम से आप खुद से ऑनलाइन तरीके से अपना aadhar card को डाउनलोड कर लीजिए। Then उस aadhar card को कहीं भी आप यूज कर सकते हैं, ये आपका ओरिजिनल ही aadhar card है, ठीक है। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा और जो भी मैंने आपको जानकारी दी सब कुछ आपको समझ आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं इसी प्रकार वीडियो पाना चाहते हैं तो फिर आपको चैनल को भी आपको सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए फिर से मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।